Hello my dear students, कैसे हो आप सब? मिक्सचर एंड Alligation के थर्ड सेशन में यू आर वार्म वेलकम. अगर पीछे के सेशन आपने नहीं देखे हैं तो मैं टॉप पे लिंक पिन कर दूंगा, उनको देख लीजिएगा, क्योंकि बेसिक स्टार्ट करने के बाद में ही आगे का प्रैक्टिस कंटिन्यू करेंगे तो बेस्ट रहेगा। चलिए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना शुरू करते हैं। पहला Question लेते हैं आज का। फर्स्ट Question कह रहा है, दो प्रकार की चीनी को एक निश्चित अनुपात में एक साथ मिलाया जाता है। प्रति किलोग्राम मिश्रण की लागत उत्तम किस्म की तुलना में डेढ़ रुपये कम है और निम्न किस्म की तुलना में दो दशमलव दो पाँच रुपये ज़्यादा है। तो चीनी की उत्तम और निम्न किस्म को किस अनुपात में मिलाया गया है? Two varieties of sugar are mixed together in a certain ratio. The cost of the mixture per kilograms is rupees one point five zero less than the cost of the superior and rupees two point two five rupees more than the inferior variety. तो रेशियो क्या होगा सुपीरियर और इंफीरियर वैरायटी का? तो let us से एवरेज हमारा X है, तो सुपीरियर वैरायटी की वैल्यू क्या आ जाएगी, क्योंकि उससे ये डेढ़ रुपये कम है, यानी कि उसकी वैल्यू होगी x plus one point five zero. Similarly inferior variety से टू पॉइंट टू फाइव रुपीज़ ज़्यादा है ये वैल्यू, तो इंफीरियर वैरायटी का जो कीमत होगा वो हो जाएगा x minus two point two five. Difference करेंगे क्रॉस में, जब बड़े में से छोटी वैल्यू घटाएंगे तो ये वैल्यू आ जाएगा यहाँ पे वन पॉइंट फाइव जीरो। और सिमिलरली X में से x minus two point two five घटाएंगे तो टू पॉइंट टू फाइव का वैल्यू आ जाएगा। रेशियो क्या आएगा, दशमलव हटाएंगे, ये दो सौ पच्चीस हो गया, ये डेढ़ सौ हो गया, पिछहत्तर से काटेंगे, तीन अनुपात दो का रेशियो आ गया हमारा। और Question में हमसे यही तो पूछा गया है, तो सुपीरियर और इन्फीरियर का रेशियो पूछा गया है और वो हमारा आया तीन अनुपात दो, ऑप्शन सी। हमेशा लास्ट में ये भी देख लेना है कि रेशियो पूछा किसका है, सुपीरियर और इन्फीरियर का पूछा है या इन्फीरियर और सुपीरियर का पूछा है, क्योंकि एग्जाम में कई बार ये कंफ्यूजन क्रिएट करने की एग्जामिनर कोशिश करेगा, हमें गड़बड़ नहीं करना है, गलत नहीं करना है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल लेते हैं। नेक्स्ट Question कह रहा है, दो प्रकार की चीनी को तीन अनुपात पाँच में इस प्रकार से मिलाया जाता है कि मिश्रण को जब पच्चीस प्रतिशत के लाभ पे बेचेंगे, ट्वेंटी फाइव परसेंट के प्रॉफिट पे सेल किया जाएगा तो साठ रुपए में बेचा जाएगा। सेलिंग प्राइस हमको गिवन है, सेलिंग प्राइस है सिक्सटी और ट्वेंटी फाइव परसेंट के प्रॉफिट बेच रहे हैं, यानी कि एक बटे चार के प्रॉफिट पे बेच रहे हैं। अगर चार हमारा सीपी है, एक हमारा प्रॉफिट है, तो सेलिंग प्राइस हो जाएगा पाँच यूनिट, और पाँच यूनिट की वैल्यू तो हमें गिवन है, तो यहाँ से कॉस्ट प्राइस निकाल लेंगे। ओवरऑल कॉस्ट प्राइस हमारा आ जाएगा sixty into four by five, साठ गुणे चार बटे पाँच, बारह चौको अड़तालीस रुपये आ गया, फोर्टी एट रुपीज़ आ गया। तो ओवरऑल एवरेज जो हमारा निकल के आ रहा है वो तो फोर्टी एट आ रहा है, क्लियर है। साथ में हमको ये पता है जो दोनों चीनी हमने मिलाई है दो तरह की, उनका अनुपात है तीन अनुपात पाँच। इसके अलावा Question हमसे क्या कह रहा है कि दूसरी किस्म की चीनी की कीमत मिश्रण से पंद्रह रुपये ज़्यादा है, यानी कि फोर्टी एट से पंद्रह रुपये ज़्यादा है, यानी कि सिक्सटी थ्री रुपीज़ है। तो Question हमसे पूछ रहा है पहली किस्म की चीनी की कीमत क्या होगी।
अब तीन यूनिट की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से? तीन यूनिट की वैल्यू आ गई पंद्रह रुपये, फिफ्टीन, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू है पाँच रुपये, और अगर एक यूनिट की वैल्यू पाँच रुपये है तो पाँच यूनिट की वैल्यू आ जाएगी पाँच हम पच्चीस, ट्वेंटी फाइव रुपीज़। साथ में एवरेज हमेशा हमारा, क्योंकि एवरेज अड़तालीस रुपये है, ये तिरसठ और पहली किस्म की चीनी के बीच में होना चाहिए, यानी कि पहली किस्म की चीनी की कीमत अड़तालीस रुपये से कम होगी, तो अड़तालीस रुपये में हमें पच्चीस रुपये घटाने पड़ेंगे, जोड़ेंगे नहीं, तो two forty eight minus twenty five answer आ जाएगा ट्वेंटी थ्री रुपीज़। ठीक है, क्लियर है, समझ में आता है? आगे बढ़ते हैं, अगला अगला Question लेते हैं। अगला सवाल कह रहा है, अच्छा सवाल है क्योंकि अननोन में ये वैल्यूज दी हुई हैं, समझ के करना है। सबसे पहले पॉज करके खुद से एक बार करने की कोशिश कीजिए, उसके बाद में ही सॉल्यूशन देखिएगा। पी व्यक्ति हैं एक गांव में जिसमें से कि एक्स प्रतिशत पढ़ और लिख सकते हैं। In a village consisting of P persons, X percent can read and write. Of the males alone Y percent and of the females alone Z percent can read and write. अगर हम सिर्फ पुरुषों की बात करें तो वाई प्रतिशत उनमें से पढ़ लिख सकते हैं, और सिर्फ महिलाओं की बात की जाए तो जेड प्रतिशत हैं ऐसी जो कि पढ़ लिख सकती हैं। साथ में हमें गिवन है कि जेड वाई से कम है, जेड की वैल्यू वाई से कम है, वाई जेड से ज़्यादा है, यानी जो एवरेज हमारा जो होगा, यानी एक्स की वैल्यू वाई और जेड के बीच में होगी। ठीक है, और क्योंकि जेड छोटा है वाई बड़ा है तो वाई से छोटी होगी और जेड से बड़ी होगी। Question कह रहा है वाई एक्स जेड पी के रिस्पेक्ट में गांव में पुरुषों की संख्या हमें बतानी है। क्या करेंगे? ओवरऑल एवरेज हमको पता है एक्स परसेंट है। अगर सिर्फ पुरुषों की बात करें, मेल्स की बात करें, तो मेल्स का परसेंटेज कितना दिया है जो पढ़ लिख सकते हैं, वाई परसेंट, और सिमिलरली फीमेल्स के केस में जेड परसेंट। ठीक है, अब डिफरेंस लेते हैं। हमें ये पता है कि जेड वाई से छोटा है, सबसे बड़ी वैल्यू वाई होगी, वाई में से एक्स को घटाएंगे और फिर एक्स में से जेड को घटाएंगे तो एक्स माइनस जेड, यानी कि पुरुषों और महिलाओं का अनुपात हमें यहाँ से मिल गया एक्स माइनस जेड अनुपात वाई माइनस एक्स। ठीक है, रेशियो तो मिल गया। यानी कि अगर हम टोटल की बात करें, टोटल की बात करें तो टोटल कितना हो जाएगा? अगर रेशियो हमारा एक्स माइनस जेड और वाई माइनस एक्स है तो टोटल हो जाएगा X minus Z plus Y minus X. कि अगर हमारे सिर्फ एक्स माइनस जेड पुरुष होते तो टोटल होता है। अब यहाँ से क्या है, एक्स माइनस में भी है प्लस में भी है तो एक्स तो कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा वाई माइनस जेड। यानी कि अगर एक्स माइनस जेड हमारे पुरुष होते तो वाई माइनस जेड पुरुष और महिलाओं को मिला के संख्या होती। क्या ये बात समझ में आती है? यानी कि पुरुषों का अनुपात कुल में से कितना आ गया, X minus Z upon Y minus Z. ये तो आ गया ratio of males versus total.
Question हमसे क्या पूछ रहा है? पुरुषों की संख्या पूछ रहा है, तो हम मल्टीप्लाई कर देंगे इस रेशियो को ओवरऑल पॉपुलेशन यानी कि पी से, यही हमारा आंसर आ जाएगा। क्या ये बात समझ में आती है? ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है, जस्ट इन केस अगर आप मान लीजिए कि जेड से घटाते, छोटी से बड़ी को घटाते तो भी निगेटिव निगेटिव कैंसिल आउट हो जाता, तो कोई ऐसे घबराने की बात नहीं थी। कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए तो आंसर में कहीं कोई गड़बड़ी नहीं आएगी। लेकिन अगर कॉन्शियसली करोगे तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि कभी कभी इस Question में तो चलो गलत नहीं होगा, पर किसी Question में गड़बड़ी हो सकती है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल लेते हैं। नेक्स्ट Question करा है, एक टेस्ट है जिसमें कि 80 सवाल हैं, अनीता ने उनमें से 60% को आंसर किया है, 60% पहले 55 के, और सही आंसर किया है पहले 55 सवालों में से 60% Anita has answered correctly. Question is asking what percentage of the remaining question should she answer correctly to obtain 70% marks in total. यानी ओवरऑल उसको 70% सही करने हैं, 60% उसने शुरू के 55 में सही किए हैं, तो बचे हुए में वो कितने ज़्यादा सही करते ताकि टोटल 70% सही हो जाए। 55 ऑलरेडी कर दिए हैं उसने Question, बाकी है 25, ठीक है, इतने तो हो चुके हैं। यानी क्वेश्चंस का रेशियो क्या आ रहा है? रेशियो आ रहा है ग्यारह अनुपात पाँच का, ठीक है। 55 में से 60% सही है, ओवरऑल 70% सही करना है, ये वैल्यू हमें निकालनी है, और रेशियो हमारा जो क्वेश्चंस का है वो है ग्यारह अनुपात पाँच का, ठीक है। 60% में 10% जोड़ के हमारा 70% बन रहा है, यानी कि 5 यूनिट की वैल्यू कितनी आ रही है? 10%, यानी एक यूनिट की वैल्यू आएगी 2%, और इसलिए 11 यूनिट की वैल्यू आ जाएगी 11 इंटू टू, ट्वेंटी टू परसेंट, और हमारा एवरेज 60 और जो वैल्यू निकाली है उनके बीच में होना चाहिए, यानी कि हमें 70% में ऐड करना पड़ेगा, 70% से बड़ी वैल्यू होगी, 22% हम इसमें ऐड करेंगे, आंसर आ जाएगा 70 प्लस 22 यानी कि बानवे प्रतिशत, नाइन्टी टू परसेंट। क्लियर होता है? ठीक है, कोई समस्या? अच्छा, इसी Question को हम एक और अप्रोच से कर सकते हैं, उसको भी समझ लेते हैं। पहले 60%, पहले 55 क्वेश्चंस में से, फर्स्ट 55 में से 60% करेक्ट किए हैं। 60% हुए कितने? 55 इंटू तीन बटे पाँच, पाँच से काटेंगे ग्यारह इंटू तीन, तैंतीस Question सही कर दिए हैं ऑलरेडी। टोटल सही है कितने करने हैं? टोटल करने हैं 80 में से 70%, यानी 80 इंटू सेवन बाई टेन, आठ सत्ते छप्पन क्वेश्चंस करेक्ट करने हैं।
छप्पन टोटल सही करने हैं, तैंतीस ऑलरेडी सही कर चुकी है अनीता, यानी कि ट्वेंटी थ्री क्वेश्चंस और करने हैं करेक्ट। तैंतीस प्लस तेईस, ट्वेंटी थ्री क्वेश्चंस और करेक्ट करने हैं। और क्वेश्चंस बचे कितने हैं, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस रिमेनिंग है, उनमें से तेईस सही करने हैं, तो परसेंटेज में वैल्यू आ जाएगी twenty three by twenty five into hundred, यानी कि नाइन्टी टू परसेंट। ठीक है, तो जब वैल्यू सिंपल हो तो हम डायरेक्टली भी इंफॉर्मेशन निकाल के उससे आंसर कर सकते हैं, Alligation भी लगा सकते हैं, अपनी चॉइस है, दोनों तरीके समझ में आने चाहिए, पता होने चाहिए, और जिसमें आप लगता है कि आप बेहतर तरीके से जल्दी आंसर कर सकते हो उसमें आंसर करो। ठीक है, पर दोनों को ही प्रैक्टिस करना है, दोनों को ही समझना है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट Question कह रहा है एक सौ बीस मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं एक एग्जाम में, एक परीक्षा में एक सौ बीस बहुविकल्पीय प्रश्न है। यदि किसी उम्मीदवार को प्रत्येक सही उत्तर के लिए तीन अंक मिलते हैं और प्रत्येक अनुत्तरित यानी कि आंसर नहीं किया या गलत उत्तर देने के लिए सही उत्तरों के कुल अंकों में से पॉइंट सेवन फाइव अंक काट लिए जाते हैं, यानी कि सही आंसर किया तब तो प्लस थ्री मिलने वाला है, गलत आंसर किया तो minus zero point seven five हो जाने वाला है। कोई एक उम्मीदवार है, कंटेस्टेंट है, कैंडिडेट है, जिसने कि दो सौ पच्चीस मार्क्स प्राप्त किए हैं परीक्षा में, सवाल है एक सौ बीस, मार्क्स है दो सौ पच्चीस, तो Question हमसे पूछ रहा है उसने कितने प्रश्नों के सही उत्तर दिए होंगे। ठीक है, अब क्योंकि नॉट आंसर्ड और रॉन्ग आंसर के लिए तो सेम है, माइनस पॉइंट सेवन फाइव हो रहा है, तो आप उनके बीच में डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो कितने क्वेश्चंस का उसने आंसर नहीं किया है या गलत आंसर दिया है ये तो पता नहीं लगाया जा सकता इस Question में, बट कितने सही किए हैं ये पता लगाया जा सकता है। ठीक है, क्या अप्रोच हमारा होना चाहिए, अगर सही के लिए प्लस थ्री मिल रहा है और गलत के लिए या अटेम्प्ट नहीं किया उसके लिए माइनस पॉइंट सेवन फाइव मिल रहा है, तो एवरेज में हमारे कितने मार्क्स मिले हैं पर Question, पहले तो ये पता लगा लेते हैं। टोटल मार्क्स मिले हैं उसको दो सौ पच्चीस और मिले हैं एक सौ बीस क्वेश्चंस के लिए। ठीक है, पंद्रह से काटेंगे, नीचे आठ आएगा, ऊपर आएगा पंद्रह, यानी कि ऑन एन एवरेज उसको मिले हैं पंद्रह बटे आठ नंबर पर Question. ठीक है, अब क्योंकि ये वैल्यू फ्रैक्शन में आ रही है तो सबसे पहला काम करेंगे हम इसको इंटीजर में कन्वर्ट करेंगे, यानी कि आठ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो एट से मल्टीप्लाई करने पे हमारा वैल्यू आठ त्रिक चौबीस आ जाएगा, प्लस का ट्वेंटी फोर, साइन याद रखना है। सिमिलरली आठ से मल्टीप्लाई करने पे ये वैल्यू आ जाएगी eight into point seven five, यानी कि माइनस का सिक्स, और ये तो पंद्रह ही रहेगा। चौबीस में से पंद्रह घटाएंगे नौ आ जाएगा, पंद्रह में से माइनस छः घटाएंगे तो पंद्रह माइनस माइनस छः, ठीक है, पंद्रह माइनस माइनस छः यानी पंद्रह प्लस छः इक्कीस आ जाएगा। तो रेशियो कितना आ गया हमारा twenty one is to nine, यानी कि सेवन इस टू थ्री का रेशियो आ गया, सात अनुपात तीन का रेशियो आ गया। ये रेशियो किसका है, देखो हर Question पे जो मार्क्स मिल रहे हैं उनकी वैल्यू हमने ऊपर निकाली हुई है। ठीक है, और ओवरऑल वेटेज क्या होगा हमारा, नंबर ऑफ क्वेश्चंस जिनको सही किया है, जितने ज़्यादा Question सही होंगे उतना ज़्यादा हमारा एवरेज बढ़ेगा, इजंट it so. तो जो हमें रेशियो मिला है ये रेशियो मिला है नंबर ऑफ क्वेश्चंस का, रेशियो ऑफ क्वेश्चंस मिला है ये।
और Question हमसे यही तो पूछा, how many questions did he answer correctly. तो सात प्लस तीन कितना हुआ, दस यूनिट। टोटल सवाल है एक सौ बीस, तो दस यूनिट की वैल्यू है एक सौ बीस, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू है बारह। तो सात यूनिट की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, सात इंटू बारह, यानी कि एटी फोर क्वेश्चंस। यही आंसर हो जाएगा एटी फोर। इतना ही सही किया। क्लियर? ओके, ठीक है, कोई डाउट नहीं रहना चाहिए। अब इसी Question को करने के लिए एक और तरीका समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। देखो टोटल वन ट्वेंटी Question है, प्लस थ्री हो रहा है सही के लिए, माइनस पॉइंट सेवन फाइव हो रहा है गलत के लिए या अनअटेम्प्टेड के लिए। टोटल मार्क्स मिले हैं दो सौ पच्चीस। अगर सारे के सारे Question कोई कैंडिडेट सही कर देता तो कितने मार्क्स मिलते? सारे सही करता तो वन ट्वेंटी इंटू थ्री, क्योंकि एक के लिए तीन नंबर मिल रहे हैं, टोटल तीन सौ साठ नंबर मिल जाते हैं। पर इस कैंडिडेट को मिले हैं दो सौ पच्चीस, यानी कितना कम मिला है, तीन सौ साठ में से दो सौ पच्चीस घटा दोगे तो एक सौ पैंतीस रुपये, एक सौ पैंतीस मार्क्स कम मिले हैं, वन थर्टी फाइव मार्क्स लेस मिले हैं, ठीक है। और ये मार्क्स लेस मिले क्यों हैं? क्योंकि कुछ क्वेश्चंस का उसने या तो गलत आंसर दिया है या अटेम्प्ट ही नहीं किया है। और ऐसे क्वेश्चंस में पर Question नुकसान कितना हुआ होगा? देखो जिस भी Question को निगेटिव किया तो पहली चीज तो ये उसमें प्लस थ्री जो मिलना था वो नहीं मिला, ऊपर से माइनस पॉइंट सेवन फाइव और हो गया, ठीक है, यानी कि इफेक्टिवली थ्री पॉइंट सेवन फाइव का नुकसान हुआ, थ्री पॉइंट सेवन फाइव का नुकसान हुआ एक Question में, ठीक है, जिसको कि हम अगर फ्रैक्शन में लिखें तो कितना आ जाएगा, तीन सही है, तीन बटे चार, यानी कि पंद्रह बटे चार का नुकसान हुआ। टोटल वन थर्टी फाइव मार्क्स कम आए हैं, तो कितने क्वेश्चंस होंगे ऐसे, वन थर्टी फाइव डिवाइडेड बाई पंद्रह बटे चार, यानी नौ आ गया, पंद्रह से काटने पे नौ इंटू चार, थर्टी सिक्स ऐसे क्वेश्चंस होंगे, थर्टी सिक्स क्वेश्चंस होंगे जो कि या कि अनअटेम्प्टेड होंगे या फिर इनकरेक्ट होंगे। तो उनका सम तो पता चल गया हमको, ठीक है। Question में कभी सम भी पूछा जा सकता है कि टोटल कितने ऐसे Question हैं जो कि या तो अटेम्प्ट नहीं किए हैं या फिर इनकरेक्ट हैं, तो थर्टी सिक्स ऐसे क्वेश्चंस होंगे। फिर यहाँ पे एक सौ बीस में से छत्तीस आप घटा के अपना आंसर निकाल सकते हो। तो क्या आपको दोनों अप्रोच समझ में आती है? ठीक है, दोनों को हमें समझना है। अगला Question भी सिमिलर टाइप का ही होगा, तो वहां पे भी दोनों ही अप्रोच से इस Question को सॉल्व करेंगे और आपको भी सबसे पहले Question को वीडियो पॉज करके दोनों अप्रोच से खुद सॉल्व करना है। पहले Alligation से कोशिश करना है, फिर इस अप्रोच से कोशिश करना है, इसके बाद में फिर आप सॉल्यूशन को देखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट Question लेते हैं। एग्जाम है, सौ क्वेश्चन हैं और हर एक सही आंसर के लिए थ्री पॉइंट फाइव मार्क्स मिल रहे हैं और गलत आंसर के लिए minus one two five, one point two five हो जा रहा है, ठीक है।
यहाँ पे ये भी मेंशन होना चाहिए था कि सारे के सारे Question अटेम्प्ट करने हैं, कंपलसरी है, करने ही पड़ेंगे, ठीक है। एनीवे, खैर यहाँ पे इन्फॉर्मेशन तो लिखा ही हुआ है कि गर्ल ने एक, एक लड़की है जिसने कि एग्जाम को अटेंड किया है और सारे के सारे हंड्रेड क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किया है, यानी कि या तो गलत किया है, सही किया है, छोड़ा कुछ भी नहीं है। टोटल मार्क्स मिले हैं उसको कितने, टू थर्टी सिक्स, दो सौ छत्तीस मार्क्स मिले हैं। और सौ क्वेश्चंस पे अगर दो सौ छत्तीस मार्क्स मिले हैं तो एवरेज कितना हो गया, एवरेज हमारा हो जाएगा दो सौ छत्तीस बटे सौ, यानी कि टू पॉइंट थ्री सिक्स, ठीक है। लगा देंगे Alligation, थ्री पॉइंट फाइव जीरो में टू पॉइंट थ्री सिक्स घटाएंगे आ जाएगा वन पॉइंट वन फोर। फिर टू पॉइंट थ्री सिक्स में से माइनस वन पॉइंट टू फाइव घटाएंगे आ जाएगा थ्री पॉइंट छत्तीस पच्चीस इकसठ, ऐड करना है, ठीक है। ये ध्यान रखना है, कभी भी प्लस माइनस वाला साइन वाला लोचा नहीं करना है अपने को, ठीक है। फिर ये दशमलव हटा देंगे दोनों जगह से। क्या देख पा रहे हो, तीन सौ इकसठ उन्नीस का स्क्वायर होता है, एक सौ चौदह भी उन्नीस से डिविजिबल है, उन्नीस से काटेंगे तो यहाँ उन्नीस बचेगा, यहाँ छः बचेगा, तो हमारा उन्नीस अनुपात छः आ गया है क्वेश्चंस का रेशियो, ठीक है। क्वेश्चंस का रेशियो आ गया उन्नीस अनुपात छः। सवाल हमसे क्या पूछा है, difference between number of questions पूछ रहा है, difference between number of questions. तो उन्नीस प्लस छः आ रहा है पच्चीस यूनिट, जो कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस है, और उन्नीस माइनस छः कितना आ रहा है, तेरह यूनिट। तो हमारा आंसर हो जाएगा तेरह यूनिट डिफरेंस है, तो तेरह बटे पच्चीस गुणे कुल सवाल यानी गुणे सौ, तेरह चौको फिफ्टी टू क्वेश्चंस होंगे हमारे, यही आंसर हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है, कोई दिक्कत? हमारा आंसर हो जाएगा फिफ्टी टू क्वेश्चंस। ओके, अब यही जो पिछला अप्रोच हमने अप्लाई किया था पिछले वाले Question में, उससे भी देख लेते हैं। हंड्रेड Question अगर सारे के सारे सही किए होते तो मार्क्स आते हंड्रेड इंटू थ्री पॉइंट फाइव, तीन सौ पचास, लेकिन आए तो नहीं है तीन सौ पचास, आए तो हैं दो सौ छत्तीस, यानी कि एक सौ चौदह मार्क्स कम आए हैं क्योंकि गलत हुए क्वेश्चंस। और हर गलत सवाल पे कितना नुकसान हुआ, सबसे पहले तो नुकसान हुआ तीन दशमलव पाँच का क्योंकि वो मिले ही नहीं, फिर नुकसान हुआ वन पॉइंट टू फाइव का क्योंकि वो निगेटिव हो गए, ठीक है, यानी कि टोटल नुकसान हुआ है माइनस फोर पॉइंट सेवन फाइव का। इसको फ्रैक्शन में लिख सकते हैं चार सही तीन बटे चार, यानी कि चार चौको सोलह तीन उन्नीस बटे चार, यानी कि नंबर ऑफ क्वेश्चन जो कि गलत हुए होंगे वो कितने होंगे, एक सौ चौदह बटे उन्नीस बटे चार, उन्नीस छक्का एक सौ चौदह छः चौको ट्वेंटी फोर क्वेश्चन इनकरेक्ट हुए हैं, ठीक है, बचे हुए छिहत्तर क्वेश्चंस करेक्ट हुए होंगे और डिफरेंस आ जाएगा फिफ्टी टू का। ओके, ठीक है, आंसर हमारा आ जाएगा फिफ्टी टू। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं।
अगला Question कह रहा है average of n numbers, n संख्याओं का औसत साठ है, सिक्सटी है। यदि चालीस प्रतिशत संख्याओं में हम दस की वृद्धि करते हैं और शेष में पाँच की कमी करते हैं, if forty percent of the numbers are increased by ten and the rest are decreased by ten, then what is the average of the numbers so obtained? तो जो नंबर्स ऐसे हमें मिलेंगे उनका एवरेज क्या होगा? कोई बात नहीं, ठीक है। फोर्टी परसेंट जो नंबर्स हैं हमारे उनमें तो हम इंक्रीज कर रहे हैं दस का, बचे हुए साठ परसेंट में हम डिक्रीज कर रहे हैं पाँच का। तो जब भी कभी ऐसी इन्फॉर्मेशन हमें गिवन हो तो यहाँ पे के नंबर्स हमारे बड़े सिंपल हैं, तो यहाँ पे सीधे सीधे हम वेट एवरेज से भी निकाल सकते हैं, Alligation से भी देखेंगे, पर वेट एवरेज से भी कर सकते हैं, इजंट it so. और वेट एवरेज लेने से पहले चालीस परसेंट और साठ परसेंट का हम रेशियो ले लेते हैं, यानी कि अगर कुल पाँच संख्याएं होती तो ऐसी दो संख्याएं, दो बटे पाँच, दो अनुपात तीन आएगा चालीस परसेंट और सात परसेंट का रेशियो, दो अनुपात तीन। अगर कुल पाँच संख्याएं होती तो दो पे हम दस नंबर बढ़ाते और तीन पे हम पाँच नंबर घटाते, ठीक है। तो यहाँ से हमारा वेट एवरेज की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो इंटू प्लस दस यानी कि प्लस का बीस और तीन इंटू माइनस पाँच यानी माइनस का पंद्रह डिवाइडेड बाई दो प्लस तीन। तो ये वैल्यू आ गई प्लस बीस माइनस पंद्रह यानी कि प्लस का पाँच बटे पाँच यानी कि एक नंबर की बढ़ोतरी हो जाएगी, एक नंबर का इंक्रीज आएगा हमारे एवरेज में। तो आंसर आ जाएगा सिक्सटी प्लस वन, ठीक है, न्यू एवरेज हमारा हो जाएगा सिक्सटी प्लस वन यानी कि सिक्सटी वन। यही अगर हम Alligation से करते तो क्या करते, पहले वाले केस में हम दस बढ़ा रहे हैं, दूसरे वाले केस में पाँच घटा रहे हैं, नेट में क्या मामला पड़ेगा इसके लिए रेशियो जो हमें है दो अनुपात तीन का रेशियो आ रहा है, ठीक है, और डिफरेंस कितना है, पंद्रह का डिफरेंस है, फिफ्टीन का डिफरेंस है, और दो प्लस तीन मिला के हो रहा है हमारा पाँच यूनिट, ठीक है, पाँच यूनिट और पाँच यूनिट की वैल्यू आ रही है फिफ्टीन, एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी तीन, ठीक है। तो प्लस टेन में हम तीन यूनिट घटाएंगे तो plus ten minus three units यानी कि माइनस का नाइन यानी कि प्लस वन हमारा एवरेज आ जाएगा। ओवरऑल एक मार्क्स का चेंज आएगा। क्लियर है? ठीक है, क्लियर होता है सवाल। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल करते हैं। अगला Question हमसे कह रहा है ए और बी एसिड और वाटर के सॉल्यूशंस हैं, ए और बी अम्ल और पानी के विलयन हैं, सॉल्यूशंस हैं। ए और बी में पानी और अम्ल का जो अनुपात है वो गिवन है हमें चार अनुपात पाँच और एक अनुपात दो। यदि x लीटर ए को हम y लीटर बी के साथ मिलाएंगे तो मिश्रण में पानी और अम्ल का जो अनुपात है वो आठ अनुपात तेरह हो जाता है। Question पूछ रहा है x और y का रेशियो अनुपात क्या होगा, ठीक है। तो अगर हम पहले ए के बारे में समझें, ए के बारे में समझें, Question हमसे कह रहा है कि ए में पानी और अम्ल का जो, पानी और एसिड का जो रेशियो है वह है चार अनुपात पाँच, यानी कि अगर टोटल नौ लीटर हम वॉल्यूम मान लें, टोटल अगर नाइन लीटर्स हम वॉल्यूम मान लें तो नाइन लीटर्स में से चार लीटर हमारा पानी होगा, वाटर होगा, और पाँच लीटर हमारा एसिड होगा।
ठीक है, तो इफेक्टिवली क्या हम कह सकते हैं कि वाटर के बारे में अगर हम बात करें ए में, तो वाटर हमारा होगा चार बटे नौ। ठीक है, ठीक इसी तरह से अगर हम बी में बात करें तो बी में हमारा रेशियो है एक अनुपात दो, यानी कि एक रेशियो वाटर होगा, ठीक है, एक रेशियो एक यूनिट वाटर होगा और दो यूनिट एसिड होगा। तो वाटर हमारा ओवरऑल में कितना हो जाएगा, एक बटे तीन, एक बटे तीन। जब हम इन दोनों को मिक्स कर रहे हैं तो एवरेज में हमारा कितना आ रहा है, पूरे मिक्सचर में, पूरे सॉल्यूशन में, पूरे विलयन में हमारा आ रहा है अनुपात पानी और अम्ल का आठ अनुपात तेरह, यानी कि आठ यूनिट वाटर है और तेरह यूनिट हमारा एसिड है। टोटल कितना बन रहा है, ट्वेंटी वन यूनिट, यानी ट्वेंटी वन में से आठ वाटर है, यानी कि आठ बटे इक्कीस ये हमारा पानी आ रहा है। ठीक है, ये ध्यान रखना है कि जब हम पहले वाले में वाटर का रेशियो ले रहे हैं तो दूसरे में वाटर का ही रेशियो लेना है, कभी भी गलती से कंफ्यूजन में उल्टा नहीं कर देना है और ओवरऑल में भी वाटर का ही रेशियो लेना है। अब यहाँ पे जो रेशियो आए हैं फ्रैक्शन में आए हैं, तो सबसे पहला काम हमें क्या करना पड़ेगा, इन सबको इंटीजर में चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, यानी कि नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर क्योंकि इक्कीस है यानी कि नौ और सात दोनों से तिरसठ से मल्टीप्लाई करेंगे पूरी इक्वेशन को, तीनों वैल्यूज़ को। तो क्या वैल्यू आएगी, पहली वैल्यू हो जाएगी चार इंटू सात यानी ट्वेंटी एट आ जाएगा, अट्ठाईस यूनिट आ जाएगा। दूसरे वाले में यहाँ पे एवरेज में कितना आ जाएगा, आठ त्रिक चौबीस यूनिट आ जाएगा और यहाँ पे नौ सत्तर तिरसठ बटे तीन यानी कि इक्कीस यूनिट आ जाएगा। अब Alligation लगा देंगे, अट्ठाईस में से चौबीस घटाएंगे चार आ जाएगा, चौबीस में से इक्कीस घटाएंगे तीन आ जाएगा, यानी कि हमारा तीन अनुपात चार के रेशियो में हमने मिक्स किया होगा। और Question यही तो पूछ रहा है X और वाई का अनुपात क्या होगा, क्योंकि X और वाई के अनुपात में ही मिक्स किया है। ठीक है, पानी और क्लियर है, आंसर आ जाएगा तीन अनुपात चार। हमेशा सीक्वेंस का याद रखना है कि कभी वाई और X पूछा है, X और वाई पूछा है, पहले X है बाद में वाई वगैरह वगैरह। Question को ध्यान से पढ़ना है। यहाँ पे आंसर तीन अनुपात चार हो जाएगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल लेते हैं। नेक्स्ट Question भी सिमिलर है, दो वेसल्स हैं और भी, सोडा और वाटर का मिक्सचर कंटेन करते हैं। पहले वाले में सोडा और वाटर का जो अनुपात है वह है चार अनुपात सात, दूसरे वाले में सोडा और वाटर का जो अनुपात है वह है पाँच अनुपात तीन। पहले वीडियो को पॉज करके खुद से करने की कोशिश करनी है, ठीक है, तभी समझ पाओगे। पहले में रेशियो है चार अनुपात सात, दूसरे में है पाँच अनुपात तीन। फिर जो परिणामी मिश्रण है हमारा रिजल्टेंट सॉल्यूशन है, उसमें पानी और सोडा का अनुपात, अब ये देखो यहाँ पे खेल किया है ना, पानी और सोडा का अनुपात यहाँ पे दिया हुआ है पाँच अनुपात छः, जबकि ऊपर हमको दी हुई है बातें सोडा और पानी के लिए, तो सीक्वेंस यहाँ पे चेंज कर दिया है। सबसे पहला काम क्या करना है, सोडा और पानी का अनुपात लेना है हमको, यहाँ भी यानी कि वो हो जाएगा छः अनुपात पाँच। अब शुरू करते हैं। सोडा चार यूनिट है, पानी सात यूनिट है, यानी टोटल में सोडा कितना होगा? चार बटे ग्यारह। तो ए में सोडा हमारा आ जाएगा चार बटे ग्यारह। सिमिलरली बी में पाँच अनुपात तीन है, यानी सोडा हो जाएगा पाँच बटे आठ, और ओवरऑल में सोडा हो जाएगा छः बटे ग्यारह। अगेन ये वैल्यूज फ्रैक्शन में ही है, तो ग्यारह इंटू आठ से हम मल्टीप्लाई कर देंगे इसको, और मल्टीप्लाई करने के बाद में वैल्यूज़ हमारी आएंगी। पहला वाला हो जाएगा चार अट्ठे बत्तीस, दूसरा हो जाएगा छः अट्ठे अड़तालीस, और ये वैल्यू आ जाएगी पाँच इंटू ग्यारह यानी पचपन। अब Alligation अप्लाई कर देंगे, पचपन माइनस अड़तालीस सात आ जाएगा, अड़तालीस माइनस बत्तीस सोलह आ जाएगा, तो सात अनुपात सोलह का हमारा रेशियो हो गया, यही हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है? ठीक है, सिंपल हो जाएगा Alligation लगा के। आगे बढ़ते हैं, अगला Question लेते हैं। अगला सवाल कह रहा है एक पिगी बैंक है, एक गुल्लक है जिसमें दो तरह के सिक्के हैं, कुछ सिक्के पच्चीस पैसे के हैं और कुछ सिक्के पचास पैसे के हैं। सिक्कों की कुल संख्या एक सौ बीस है और गुल्लक में कुल राशि पचास रुपए है। कुछ पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, कुछ पचास पैसे के सिक्के हैं, कुल एक सौ बीस सिक्के हैं और कुल राशि पचास रुपए है। यदि पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या को हम डबल कर दें और पचास पैसे के सिक्कों की संख्या को आधा कर दें तो नई कुल राशि क्या होगी? पहले हमें यह तो पता हो कि कितने सिक्के हैं पच्चीस पैसे के या पचास पैसे के, उसके बाद में तो डबल या आधा करेंगे, इजंट it so? तो पहले वो वैल्यू निकालने की कोशिश करते हैं। कुछ पच्चीस पैसे के सिक्के हैं, कुछ पचास पैसे के हैं, तो वैल्यू तो उनकी पच्चीस और पचास कॉन्टिन्यूसली होगी, है कि नहीं, रिस्पेक्टिवली होगी। सिक्कों की कुल संख्या एक सौ बीस है और कुल राशि पचास रुपये है। पचास रुपये यानी पाँच हज़ार पैसे बटे एक सौ बीस सिक्के, जीरो से जीरो गया, पाँच सौ बटे बारह यानी कि एक सौ पच्चीस बटे तीन। ये एवरेज वैल्यू आया सिक्कों का एक सौ पच्चीस बटे तीन पैसे। फ्रैक्शन में आया तो सारी वैल्यूज को हम तीन से गुणा कर देंगे, ये आ जाएगा पिछहत्तर, डेढ़ सौ, और ये तो है एक सौ पच्चीस। डेढ़ सौ में एक सौ पच्चीस घटाया पच्चीस आया, एक सौ पच्चीस में से पचहत्तर घटाया पचास आया, यानी कि रेशियो हमारा आ गया एक अनुपात दो का। ठीक है, एक अनुपात दो का रेशियो आया है और कुल कितना है वैल्यू, तीन यूनिट है जो कि बराबर हो जाएगा एक सौ बीस सिक्कों के, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू आ गई चालीस सिक्के और दो यूनिट की वैल्यू आ गई अस्सी सिक्के। सवाल हमसे क्या कह रहा है कि पच्चीस पैसे के सिक्कों को हमें डबल कर देना है, यानी कि इनको कर देना है अस्सी और पचास पैसे के सिक्कों को आधा कर देना है, यानी कर देना है चालीस। ठीक है, तो इनकी वैल्यू आ जाएगी अस्सी बटे पच्चीस पैसे के हैं, अस्सी इंटू वन बाई फोर यानी कि बीस रुपये, और ये हो जाएंगे चालीस इंटू एक बटे दो यानी कि बीस रुपये। तो कुल हमारा वैल्यू आ जाएगा बीस प्लस बीस यानी कि चालीस रुपये। क्या ये बात समझ में आती है?
ठीक है, क्लियर है। हालांकि इस Question में भी जैसे हमने निगेटिव मार्किंग कुछ करेक्ट आंसर पे आपको प्लस में मिलेंगे मार्क्स, इनकरेक्ट पे निगेटिव में मिलेंगे और एवरेज की वैल्यू दी हुई थी, सिमिलर Question है, वैसा ही है। तो यहाँ पे भी हम वो अप्रोच अप्लाई कर सकते हैं कि अगर सारे के सारे हमारे सिक्के पचास पैसे के होते, सारे एक सौ बीस सिक्के पचास पैसे के होते, तो एक सौ बीस इंटू पॉइंट फाइव कुल साठ रुपये होते गुल्लक में। लेकिन गुल्लक में कितने हैं, पचास रुपये हैं, दस रुपये कम है। और ये दस रुपये क्यों कम है, पच्चीस पैसे के सिक्कों की वजह से, इजंट it so. और पच्चीस पैसे के सिक्कों में हमारा नुकसान कितना हो रहा है, पचास पैसे से कितना कम है, ये बात समझना सबसे इंपॉर्टेंट है। पच्चीस पैसे कम है, ठीक है, तो ये वाला जो पच्चीस पैसा है ये हम डिवाइड करेंगे, ठीक है। जस्ट इन केस अगर बीस पैसे के सिक्के होते तो तीस पैसा हम डिवाइड करते, ये बात समझ में आना चाहिए कि ये वाला ट्वेंटी फाइव पैसा हम डिवाइड करेंगे, ये वाला नहीं करेंगे, ठीक है। तो दस रुपये कम है और वो एक सिक्के में पच्चीस पैसे का हमारा नुकसान हो रहा है इसलिए कम है। तो कुल कितने सिक्के होंगे पच्चीस पैसे के, दस रुपये बटे पॉइंट टू फाइव, यानी कि फोर्टी कॉइन्स होंगे ऑफ ट्वेंटी फाइव पैसा। क्लियर है, आगे की कहानी तो समझते ही हो आप। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला Question लेते हैं। अगला सवाल करा, एक लेबरर है, एक ठेक एक ठेकेदार द्वारा एक मजदूर को इस शर्त पे नियुक्त किया गया, a labourer was appointed by a contractor on the condition that he would be paid rupees one fifty for each day of his work, कि जब जब वो काम करेगा उसको काम के हर एक दिन के लिए डेढ़ सौ रुपये का भुगतान किया जाएगा। लेकिन जब वो एब्सेंट होगा, whenever he is absent he would be fined at the rate of rupees thirty per day, यानी कि उसको तीस रुपये का हर्जाना भरना पड़ेगा, नुकसान होगा, उसको जुर्माना लगाया जाएगा तीस रुपये का। जब वो काम करेगा तब तो डेढ़ सौ रुपये मिलेंगे, जिस दिन वो काम नहीं करेगा उस दिन डेढ़ सौ तो नहीं मिलेंगे उसको, साथ में तीस रुपये काटे भी जाएंगे। हुआ क्या कि बीस दिनों के बाद में ठेकेदार ने मजदूर को छब्बीस सौ चालीस छब्बीस सौ चालीस रुपये का भुगतान किया। Question हमसे पूछ रहा है कि उसने कितने दिन तक काम किया, ठीक है। या तो हम ये पता लगा लें कितने दिन तक काम किया, यानी कितने दिन वो प्रेजेंट रहा, कितने दिन का पैसा मिला उसको, या फिर ये पता लगा लें कितने दिन वो एब्सेंट रहा, क्योंकि एब्सेंट होने का पैसा कटा भी है, isn't it so. Similar question है जैसे अभी तक हमने Questions कुछ देखे हैं, ठीक है। दोनों अप्रोच हम समझते हैं। पहले तो करते हैं Alligation से, तो Alligation में ऑन एन एवरेज एक दिन का पैसा कितना हुआ, छब्बीस सौ चालीस कुल मिले हैं उसको, बीस दिनों के लिए मिले हैं तो वन थर्टी टू रुपीज़ रोज का मिला है एक तरह से। जिस दिन उसने काम किया होगा उस दिन का उसको मिला है डेढ़ सौ रुपये, जब वो एबसेंट रहा उस दिन का हुआ है माइनस तीस और एवरेज आया है प्लस का एक सौ बत्तीस। डेढ़ सौ में से एक सौ बत्तीस घटाया अट्ठारह आ गया, एक सौ बत्तीस में से माइनस तीस घटाओगे तो एक सौ बासठ आ गया, तो नौ अनुपात एक का हमारा ये वैल्यू आ गया। यानी अगर उसने दस दिन काम किया होता तो दस में से नौ दिन तो वो काम पे गया, एक दिन वो एबसेंट रहा, लेकिन टोटल उसने बीस दिन काम किया है, यानी कि यही कहानी डबल हो गई होगी, इजंट it so. अठारह दिन तो वो प्रेजेंट रहा था, ठीक है, वर्क किया था उसने, और दो दिन वो एबसेंट रहा था। Question ने पूछा है कि उसने कितने दिन काम किया है, यानी कि आंसर आ जाएगा एटीन। क्लियर होती है बात, ठीक है, ओके।
अब इसी बात को अगर हम समझें, वो पूरे बीस दिन काम करता है तो उसको पैसे मिलते बीस इंटू डेढ़ सौ, तीन हज़ार रुपये। छब्बीस सौ चालीस मिले हैं उसको, यानी तीन सौ साठ रुपये कम मिले हैं। और एक दिन काम नहीं करने पे उसको नुकसान कितना होता है? पहले तो डेढ़ सौ रुपये नहीं मिले और फिर तीस और कट गए, यानी कि एक सौ अस्सी रुपये का नुकसान हुआ एक दिन में। तो तीन सौ साठ बटे एक सौ अस्सी, यानी कि दो दिन वो एबसेंट रहा था, टू डेज एबसेंट था वो। क्लियर है? ये अप्रोच समझ में आती है? ओके, अगला Question देखते हैं। नेक्स्ट Question भी बिल्कुल सिमिलर है, ठीक है, कि एक कॉन्ट्रैक्टर ने एक लेबर को अपॉइंट किया है, जिस दिन वो काम करता है उस दिन के ढाई सौ रुपये मिलते हैं, जिस दिन काम नहीं करता है उस दिन के चालीस रुपये कटते हैं। तीस दिन के बाद में कॉन्ट्रैक्टर ने लेबरर को दिए हैं रुपये सत्तावन सौ साठ रुपये, तो हमें ये बताना है कि कितने दिन तक वो लेबरर एब्सेंट रहा था। ठीक है, इस Question का आंसर आपको कमेंट में मेंशन करना है, क्योंकि काफ़ी Question हमने ऐसे कर लिए, तो अब तक आपको समझ में आ गया होगा। हर स्टूडेंट जो भी ये वीडियो देख रहे हो आप, एक तो आप लाइक नहीं करते हो, पूरा आप सेशन देखते हो और लाइक नहीं करते हो। अगर आपको सेशन पसंद आ रहा है तो उसको लाइक ज़रूर किया कीजिए, कमेंट भी ज़रूर कीजिए कि आपको क्या पसंद आया है, क्या क्या चीज़ें आपको बेनिफिट हुई हैं, और साथ में इस Question का आंसर भी आपको कमेंट ज़रूर करना है। ठीक है भाई, इतना एफर्ट आपके लिए हम करते हैं तो आप भी थोड़ा तो एफर्ट करो, और जब भी पढ़ाई करो तो पढ़ाई प्रॉपरली क्या करो। ऐसा भी नहीं है, ऐसा तो नहीं है ना कि आप में से कुछ लोग ऐसे देख रहे हो कि बस अपन देख रहे हैं सत्संग की तरह सुन रहे हैं, साथ में अटेंटिवली Question को सॉल्व नहीं कर रहे। अगर ये काम नहीं कर रहे हो आप तो बस बुलावे में रह रहे हो, ठीक है, कि समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है, भूल जाएगा, सब उड़ जाएगा। ठीक है, मैथ पढ़ रहे हैं हम लोग, ये कोई नैतिक शिक्षा थोड़ी है। ठीक है, जब तक आप इसको करोगे नहीं, साथ में सॉल्व नहीं करोगे, समझ में कैसे आएगा। इस Question का आंसर सारे बच्चों को कमेंट करना है। ठीक है, और अगर अब तक लाइक नहीं किया सेशन और पसंद आ रहा है और समझ में आ रहा है तो लाइक जरूर कर देना है। अगला Question देखते हैं हम लोग। अगला Question कह रहा है average score in mathematics of 162 students। अच्छा सवाल है और ऐसे सवाल पिछले कुछ सालों में बार बार आ रहा है, लगातार आ रहे हैं, तो इस Question को भी ढंग से समझना है। ठीक है, एक सौ बासठ स्टूडेंट है अनुभाग ए और बी में, और उनका गणित का जो एवरेज स्कोर है वो है 76। Average score in mathematics of 162 students of sections A and B together is 76। Number of students in section B was 25% more than that of A. B में छात्रों की तुलना ए की तुलना में 25% ज़्यादा है, यानी कि एक बटे चार ज़्यादा है। मतलब क्या हुआ, बी में छात्रों की तुलना ए की तुलना में, छात्रों की संख्या ए की तुलना में 25% ज़्यादा है, यानी कि जो अनुपात है कितना आ रहा है, अगर ए में चार छात्र हैं तो बी में पाँच होंगे, चार अनुपात पाँच का रेशियो आ रहा है स्टूडेंट्स का। ठीक है, साथ में ये भी कहा है कि average score of students in A was sixty percent higher than that of B, यानी एवरेज स्कोर जो है सेक्शन ए में सिक्सटी परसेंट यानी कि तीन बटे पाँच ज़्यादा है। यानी कि सेक्शन बी के बच्चों का स्कोर पाँच यूनिट है तो ए के बच्चों का स्कोर पाँच से तीन ज़्यादा है, यानी कि आठ यूनिट होगा। ठीक है, तो यहाँ से हम इस बात को शुरू करते हैं।
यानी कि सेक्शन ए में एट एक्स मार्क्स होंगे अगर सेक्शन बी में पाँच एक्स मार्क है। क्या ये बात समझ में आती है? या पाँच यूनिट समझ लो और सेक्शन ए में आठ यूनिट है, five x eight x x से घबराने की जरूरत नहीं है, बस सिंप्लीफाई करने के लिए, समझने के लिए हमने एक्स को यहाँ पे लिख दिया है। अगर सेक्शन बी में पाँच एक्स है, ए में तीन एक्स ज़्यादा है उससे और एट एक्स मार्क्स है, तो डिफरेंस है वो तीन एक्स का है। ओवरऑल जो एवरेज आया है वो कितना है, वो है छिहत्तर का, सेवेंटी सिक्स का, और जो रेशियो गिवन है वो चार अनुपात पाँच का। चार प्लस पाँच यानी कि नौ यूनिट हमारा बराबर कितने के हैं, ये नौ यूनिट बराबर है तीन एक्स के, तो एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी थ्री एक्स बाई नाइन यानी कि एक्स बटे तीन। छिहत्तर हमारा एवरेज हमारा एट एक्स और फाइव एक्स के बीच में होगा, यानी कि फाइव एक्स में या तो हम चार यूनिट जोड़ दें, यानी कि सेवेंटी सिक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी फाइव एक्स प्लस एक यूनिट है एक्स बटे तीन, यानी कि चार यूनिट फोर एक्स बटे तीन हो जाएगा, तो five x plus four x by three ये आ जाएगा इक्वल टू कितना, सेवेंटी सिक्स के। पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह एक्स प्लस चार एक्स यानी कि उन्नीस एक्स बटे तीन बराबर आ जाएगा छिहत्तर के। उन्नीस चौको छिहत्तर यानी कि यहाँ से एक्स की वैल्यू आ जाएगी बारह। और सवाल हमसे क्या पूछ रहा है, अनुभाग ए में छात्रों का औसत अंक क्या है, यानी कि एट एक्स की वैल्यू पूछ रहा है, तो बारह इंटू आठ यानी कि नाइन्टी सिक्स हमारा आंसर हो जाएगा। क्लियर है, ऑप्शन डी। कोई समस्या? ठीक है, कोई दिक्कत? अब इसी बात को हम ऐसे Question में वेट एवरेज से भी कर सकते हैं, क्योंकि वैल्यूज ऐसी नहीं है कि वेट एवरेज से इसको ना किया जा सके, वेट एवरेज से भी बिल्कुल कर सकते हैं। और वैसे भी देख लेते हैं हम इसको कि हमें पता है कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ए में, ए से बी में पच्चीस प्रतिशत ज़्यादा है, यानी कि ए और बी में रेशियो क्या है चार अनुपात पाँच का नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का। और जो एवरेज स्कोर है ए में सिक्सटी परसेंट हायर है, यानी कि अगर बी में पाँच यूनिट है तो ए में आठ यूनिट होगा। वेट एवरेज क्या आ जाएगा, आठ चौको बत्तीस प्लस पचम पच्चीस, और डिवाइड किससे करेंगे, डिवाइड करेंगे चार प्लस पाँच से, यही तो रिस्पेक्टिव वेट्स है, यानी कि बत्तीस प्लस पच्चीस सत्तावन यूनिट बटे नौ, और इसकी वैल्यू बराबर कितने के है, छिहत्तर के। उन्नीस से काटेंगे तीन बार जाएगा, यहाँ चार बार जाएगा, तीन को नीचे से काटेंगे तीन, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी हमारी कितनी, तीन चौको तीन इंटू चार बारह के बराबर आ जाएगी। और Question हमसे क्या पूछ रहा है, सेक्शन ए में छात्रों का औसत यानी आठ यूनिट की वैल्यू, तो आठ इंटू बारह बारह अट्ठे छियानवे आ जाएगा।
तो ये भी बिल्कुल आसान तरीका है हमारे लिए। इनफैक्ट थोड़ा सा ज़्यादा सिंपल है, थोड़ा कम क्लटर है इसमें, लेकिन दोनों ही तरीके समझ में आने चाहिए हमको। ठीक है, इसको भी अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना है क्योंकि यही अप्लाई करेंगे ऐसे Question में, आसानी से हो रहा है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। सिमिलर नेचर का होगा, फिर से एक बार इन चीज़ों को समझेंगे। अगला सवाल कह रहा है total number of students in section A and B of a class is 72। तो एक क्लास के सेक्शन ए और बी में कुल मिला के बच्चे कितने हैं? बहत्तर। रेशियो कितना है ए और बी का? सात और पाँच। तो जब रेशियो गिवन है तो पहली वाली लाइन का कोई मतलब नहीं है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमसे कहीं पे आगे नंबर तो पूछा नहीं गया है, तो पहली लाइन एज सच नॉट इंपॉर्टेंट है। ये रेशियो ही हमारा काफ़ी है। ए और बी में बच्चों का जो रेशियो है वो है सात अनुपात पाँच। Average weight of the students in section B is twenty percent more than, यानी एक बटे पाँच ज़्यादा है सेक्शन ए से। तो सेक्शन ए में अगर पाँच एक्स है एवरेज वेट, तो सेक्शन बी में हो जाएगा छः एक्स। ओवरऑल एवरेज हमको दिया ही है फिफ्टी टू और रेशियो है सात अनुपात पाँच का, यानी सात प्लस पाँच बारह यूनिट कितने के बराबर है? डिफरेंस है यहाँ पे एक्स यूनिट का, एक्स का, यानी बारह यूनिट एक्स के बराबर है तो एक यूनिट हो जाएगा एक्स बटे बारह। एवरेज पाँच एक्स से छः एक्स के बीच में होगा, यानी कि पाँच एक्स में हम पाँच यूनिट ऐड कर देंगे तो बावन आ जाएगा, यानी five x plus five x by twelve is equal fifty two. बारह पंचे साठ, तो पैंसठ एक्स बटे बारह ये आ जाएगा बावन। तेरह से कटता हुआ दिख रहा है साफ साफ, तेरह चौक बावन, तेरह बचा पैंसठ, तो फाइव एक्स बराबर फोर्टी एट, एक्स बराबर फोर्टी एट बटे फाइव। Question क्या पूछ रहा है? Average weight of students in section B, यानी कि सिक्स एक्स की वैल्यू पूछ रहा है, तो six into forty eight by five, ठीक है, कितना आ जाएगा? Six into forty eight divided by five, यानी forty eight into one point two, एक तरह से समझ लो। बारह अट्ठे छियानवे का छः, हासिल लगा नौ, बारह चौका अड़तालीस और नौ सत्तावन, फिफ्टी सेवन पॉइंट सिक्स हमारा आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी। क्लियर है? ठीक है, अब यही अगर हम Question वेट एवरेज से करते तो भी आसानी से हो जाता। वेट एवरेज हमें बताया कि सेक्शन ए और बी में स्टूडेंट्स का रेशियो है सात अनुपात पाँच, और एवरेज वेट के बारे में क्या कहा है? सेक्शन बी में ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है, यानी सेक्शन ए का अगर पाँच यूनिट है तो सेक्शन बी का छः यूनिट होगा, इजंट इट सो? सात पन्ना पैंतीस, पाँच छक्का तीस, यानी पैंसठ बटे सात पाँच बारह, तो पैंसठ यूनिट बटे बारह की वैल्यू कितनी आ रही है? बावन। अगेन वही चीज़, चार पाँच, तो ये वैल्यू आ जाएगी, एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी अड़तालीस बटे पाँच। आगे की कहानी तो समझ ही रहे हो, क्लियर है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला Question लेते हैं। नेक्स्ट Question हमसे कह रहा है similar question, average score in mathematics of 90 students of sections A and B of class 9th was 63. Number of students in section A were 10 more than those in B. तो टोटल हमें दिया है 90, इस बार रेशियो नहीं दिया है, ये कहा गया है कि सेक्शन ए में जो स्टूडेंट्स हैं वो सेक्शन बी से 10 ज़्यादा हैं। ठीक है, जब भी कभी ऐसा किसी Question में गिवन हो कि सेक्शन ए के स्टूडेंट फॉर एग्जांपल 10 ज़्यादा हैं, तो पहला आप क्या क्या करो कि 90 में से 10 को अलग निकाल लो। अब जो 80 बचा है वो बराबर बराबर बांट दो दो हिस्सों में, तो 40 और 40 हो गया। सेक्शन ए में 10 ज़्यादा है तो सेक्शन ए में 10 जोड़ दो, सेक्शन ए में 50 हो गए, बी में 40 हो गए। ठीक है, यहाँ पे वैल्यू सिंपल थी, पर जब मुश्किल होंगी तब भी हमें ऐसा ही करना है, जितना ज़्यादा है या कम है पहले उसको अलग कर दो। ठीक है, जितना ज़्यादा है पहले उसको अलग कर दिया, उसके बाद में बचे हुए को अगर कम होता तो माइनस में अलग करते। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल कहा होता इसके बजाय ये कहता कि सेक्शन बी में 10 कम है। ठीक है, इस बात को पहले समझ लेते हैं फिर इस Question को करते हैं कि अगर कहा होता कि सेक्शन बी में 10 लेस इन सेक्शन बी, अगर ये कहा होता तो पहले हम 10 को अलग करते, लेकिन क्योंकि 10 लेस है तो माइनस दस को अलग करते। ठीक है, अब इस बार क्योंकि माइनस दस को अलग किया है तो बचेगा कितना, नब्बे प्लस दस सौ हो जाएगा, सौ बचेगा, इजंट it सो, सौ हो जाएगा। अब सौ को दो पार्ट में तोड़ दो, पचास और पचास। ठीक है, अब क्योंकि सेक्शन बी में दस कम है तो वहां पे माइनस दस रख दो, सेक्शन ए में पचास आ जाएंगे, सेक्शन बी में चालीस आ जाएंगे। बात एक ही है, कहने का तरीका अलग अलग है। क्लियर है? ठीक है, चलो अब इस Question को स्टार्ट करते हैं अपन। तो ये हमें समझ में आ गया कि सेक्शन ए में पचास बच्चे हैं, बी में चालीस बच्चे हैं, यानी कि अनुपात यहाँ से मिल गया हमको पाँच अनुपात चार का। इसके अलावा एवरेज स्कोर जो है स्टूडेंट्स इन सेक्शन ए में एवरेज स्कोर आ रहा है थर्टी परसेंट ज़्यादा है, थर्टी परसेंट यानी कि तीन बटे दस ज़्यादा है, यानी कि अगर सेक्शन बी में दस यूनिट स्कोर होगा तो सेक्शन ए का स्कोर आ जाएगा तेरह यूनिट्स और रेशियो है पाँच अनुपात चार। वेट एवरेज से करेंगे पाँच इंटू तेरह पैंसठ प्लस चालीस बटे पाँच प्लस चार नौ, यानी कि एक सौ पाँच बटे नौ, और इसकी वैल्यू कितनी गिवन है हमें Question में सिक्सटी थ्री, तिरसठ गिवन है। कितने से कटेगा, सात से कट रहा है, हाँ सात से कट रहा है, यहाँ पंद्रह बचेगा, यहाँ नौ बचेगा, तो और कितना कटेगा, पाँच आएगा, तीन बचेगा, यानी कि एक यूनिट की वैल्यू आ जाएगी तीन इंटू नौ सत्ताईस बटे पाँच, ट्वेंटी सेवन बाई फाइव। और Question पूछ रहा है average score of students in section B. Section B में दस यूनिट है, यानी कि ten into twenty seven by five, यानी कि दो इंटू सत्ताईस, फिफ्टी फोर हमारा आंसर हो जाएगा। क्या ये बात क्लियर होती है? ठीक है, समझ में आएगा Question ये? यही सिमिलर आप चाहो तो Alligation से भी कर सकते हो, कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। और अगर सेशन समझ में आ रहा है आपको, दोनों ही तरीके समझ में आए होंगे, जो भी Question हमने आज डिस्कस किए हैं अगर वो सारे के सारे Question आपको समझ में आए हैं, कहीं पे कोई डाउट रह गया है आपका, कहीं पे कोई चीज़ है जो आपको समझ में नहीं है, किसी पर्टिकुलर Question में कोई भी डाउट है, तो आप कमेंट में वो चीज़ ज़रूर मेंशन कर सकते हैं। और सेशन को पसंद अगर आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिएगा आपको क्या पसंद आया। जिन जिस Question के लिए मैंने कहा है कि इसका आंसर कमेंट करना है, आंसर भी आपको ज़रूर से ज़रूर कमेंट करना है अगर समझ में आया। गलत हो जाए तो कोई चिंता की बात नहीं है, बट अपने साइड से आपको एफर्ट ज़रूर करना है, कमेंट ज़रूर करना है, ठीक है। और जो जो बातें मैं कह रहा हूँ कि आपको ऐसे ऐसे फॉलो करना है, आप उन प्रोसेस को अपने Question से फॉलो ज़रूर कीजिएगा। Question की लास्ट लाइन ध्यान से पढ़ना, समझना, क्योंकि Question को जब तक आप समझोगे नहीं तब तक उसको आंसर नहीं कर पाओगे। मेथड को रटने की जरूरत नहीं है, समझने की जरूरत है कि कहाँ पे हमने क्या किया, कहाँ पे हमें Alligation से कौन सा रेशियो मिला और क्यों मिला। जब आप ये बातें धीरे धीरे समझना सीख जाओगे तो आप खुद ही Questions को ज़्यादा तेज़ी से करना शुरू हो जाओगे और आपको खुद चीज़ें क्लिक करना शुरू हो जाएंगी, ठीक है। बस पेशेंस बना के रखना है और Questions की प्रैक्टिस लगातार करते रहना है। आज के सेशन में हम लोग इतना ही रखते हैं। अगर आपने अब तक इस सेशन को लाइक नहीं किया है तो कर दीजिएगा, चैनल को अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर दीजिएगा, और अपने फ्रेंड्स से भी ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनका भी बेनिफिट हो सके। जहाँ पे भी चैनल या ग्रुप्स में भी आप इसको स्प्रेड कर सको तो ज़रूर से स्प्रेड कीजिएगा। आज के सेशन में इतना ही रखते हैं। बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, फिर मिलते हैं अगले सेशन में। आज के लिए इतना ही।